बहुत सारा धन्यवाद। मैं इस महत्वपूर्ण अवसर पर अपनी बात रखूं उससे पहले मैं दो लोगों को हृदयपूर्वक धन्यवाद करना चाहता हूं। एक धन्यवाद करना चाहता हूं आज के कार्यक्रम के अध्यक्ष, भारत सरकार के पूर्व मंत्री, देश के ख्यातनाम पूर्व पुलिस अधिकारी और गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय के कुलाधिपति, मेरे अग्रज हैं, मेरे बड़े भाई हैं और मेरे मार्गदर्शक भी रहे हैं, आदरणीय सत्यपाल सिंह जी का, कि उन्होंने आज़ादी के आंदोलन से जुड़े हुए इस महत्वपूर्ण घटना और उसका महत्वपूर्ण वर्ष, शताब्दी वर्ष में जो वर्ष पर्यंत चलने वाले कार्यक्रमों की श्रृंखला है, उस श्रृंखला के शुभारंभ के अवसर पर हुए इस आयोजन में मुझे आप सबके बीच में आने का सौभाग्य प्रदान किया। मैं हृदयपूर्वक आदरणीय सत्यपाल सिंह जी का धन्यवाद करता हूं, इनका आभार ज्ञापित करता हूं, अभिनंदन करता हूं। और दूसरा मैं धन्यवाद करना चाहता हूं आदरणीय श्री रविशंकर जी का। उन्होंने जो विस्तार से यहाँ बातचीत की, उसके साथ साथ में मेरी मजबूरी को समझते हुए उन्होंने, क्योंकि मुझे अभी ठीक इसके बाद में ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स की मीटिंग जो छः बजे से प्रारंभ होने वाली है, माननीय गृह मंत्री जी की अध्यक्षता में, उसके लिए जाना था। ऐसे पवित्र भाव से आयोजित किए गए और ऐसे महत्वपूर्ण घटना से जुड़े हुए आयोजन के बीच सर उठकर जाने का मेरा एक प्रतिशत भी मन नहीं है, लेकिन फिर भी मेरी मजबूरी को समझते हुए आदरणीय रविशंकर जी ने मुझे अनुमति प्रदान की, इसके लिए मैं इनका भी धन्यवाद करना चाहता हूं। और धन्यवाद की श्रृंखला में सभ्यता फाउंडेशन का भी धन्यवाद करना चाहता हूं कि उन्होंने ऐसे महत्वपूर्ण घटना से जो आने वाले सदियों तक इस भारत के युवाओं के लिए प्रेरणा पुंज बन सकती है, उनके रगों में प्रवाहित होने वाले खून में राष्ट्रीयता के भाव को इन्फ्यूज कर सकती है, ऐसी घटना से जुड़े हुए ऐसे प्रेरक कार्यक्रम का आयोजन वर्ष पर्यंत करने का बीड़ा उठाया है। मैं हृदयपूर्वक सभ्यता फाउंडेशन का भी बहुत सारा आभार और अभिनंदन ज्ञापित करना चाहता हूं। और साथ ही साथ बिना कहे हुए कि इस आयोजन से जुड़े हुए किसी भी कार्यक्रम के लिए किसी भी तरह के सहयोग की आवश्यकता हो, मंत्रालय के स्तर पर भी और व्यक्तिगत मैं अपने स्तर पर भी जो कुछ भी अगर मैं आपका सहभागी होकर के कर सकूंगा, मैं समझूंगा कि ये सौभाग्य का अवसर मुझे भी मिला है।
मित्रों, देश का लंबा स्वतंत्रता संग्राम और एक लंबी गुलामी का कालखंड, 800 साल तक पहले आक्रांताओं का आक्रमण और उसके बाद की परिस्थितियाँ और उसके बाद लगातार 150 साल तक निर्बाध अंग्रेजों का भारत पर क्रूर शासन। लेकिन क्योंकि हमारे यहाँ इतिहास लेखन की परंपरा उतनी समृद्ध नहीं थी और टुकड़ों में लिखा गया था, और सुनियोजित तरीके से अंग्रेजों के सत्ता में स्थापित होने के बाद में हमारे इतिहास लेखन की व्यवस्था को बदला गया था। अंग्रेजों के भारत में आगमन के साथ ही भारत में प्रतिरोध प्रारंभ हो गया था और एक भी इस पूरे डेढ़ सौ साल का कोई ऐसा एक हिस्सा नहीं निकला होगा जब भारत के किसी न किसी कोने में किसी न किसी रूप में अंग्रेज सत्ता को उखाड़ फेंकने के संकल्प को लेकर के कहीं न कहीं कोई न कोई बलिदानियों का जत्था न जुटा होगा। लेकिन दुर्भाग्य से जो इतिहास इस देश के आने वाले समय में आने वाली पीढ़ियों के लिए प्रेरक हो सकता था, उसे इतिहास को सुनियोजित रूप से भुला दिया गया, मिटा दिया गया या मिटाने के प्रयास किए गए। आजादी की उस लंबी लड़ाई में अनेक लोगों ने जो बलिदान किए, लाखों लोगों ने जो कुर्बानी दी, और आज का दिन तो विशेष रूप से अत्यंत महत्व का दिन है कि उस डेढ़ सौ साल के पूरे लंबे संघर्ष में जब धीरे धीरे टुकड़ों में अलग अलग तरह से अलग अलग जगह पर अलग अलग लोगों ने अपने अपने तरीके से भारत के उस स्वतंत्रता संग्राम को कहीं ना कहीं अग्नि को प्रदीप्त करने, उस अग्नि में अपनी आहुति देकर के उसकी ज्वाला को और भड़काने के लिए काम किया होगा। लेकिन आज का दिन, 8 अगस्त का दिन, वो महत्वपूर्ण दिन था जिस दिन भारत छोड़ो आंदोलन का आह्वान हुआ और उसके बाद में ये जनांदोलन बना और उस जनांदोलन की ताकत से भारत पाँच साल के कालखंड में उस अंग्रेज सत्ता को जिसका सूर्यास्त नहीं होता था उसको परास्त करके हम भारत में आजादी का ध्वज जो है वो फहराने में कामयाब हुए। आज के इस दिन से, और क्योंकि संयोग से ये दिन जो है काकोरी की घटना के साथ में भी जुड़ा हुआ है, इस महत्वपूर्ण दिन से आज जो कार्यक्रम आयोजित हुआ है उस पर मंच पर मेरे मित्र और सांसद साथी रांची के आदरणीय संजय जी बैठे हैं, आदरणीय भाई साहब हम सब लोगों के साथ में आदरणीय धर्मवीर जी हैं। मैं क्योंकि मुख्य वक्ता के रूप में जिन सब लोगों को बात करनी हो और जब कुलाधिपति महोदय खुद यहाँ हो और जो ज्ञान की गंगा और सरिता दोनों बहा सकते हैं, मुझे लगता है कि लंबी मुझे बातचीत करने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन फिर भी मैं इतना अवश्य कहूँगा कि वो जो भूल या वो जो षड्यंत्र इस भारत के इतिहास को मिटाने के लिए किया गया था, भारत का इतिहास हम सब के लिए प्रेरक बना रहे और पिछले पिचहत्तर साल में जो कुछ धूल उस पर जम गई थी या जमा दी गई थी उसको मिटा करके सम्माननीय प्रधानमंत्री जी का आभार ज्ञापित करना चाहता हूं कि उन्होंने आज़ादी का अमृत महोत्सव 75 साल पूरे होने के समय में देश को एक बार फिर उन सभी हुतात्माओं को, जिन लाखों लोगों ने देश के लिए बलिदान किया, देश के लिए योगदान किया, अपना जीवन समर्पित किया, अपना किया, अपनी जवानी समर्पित की, उन सब लोगों को श्रद्धा के साथ में याद करने के लिए पूरे देश का आह्वान किया। और ऐसे अनेक अनेक लोग होंगे देश भर में जिनको देश तो भूल ही गया था, उनके क्षेत्र के लोग भी भूल गए थे, उनको देश ने वापस याद किया, उनका सम्मान किया, उनके लिए प्रदर्शनी आयोजित की गई, उनका एक बार फिर जो है सम्मान के साथ में उनका स्मरण किया गया और एक बार फिर उनको श्रद्धा सुमन दे करके कृतज्ञ भाव से देश ने, देश के 140 करोड़ लोगों ने उनसे प्रेरणा प्राप्त की। और ऐसा ही महत्वपूर्ण घटना मुझे लगता है कि इतिहास के पन्नों से यदि काकोरी की इस घटना को मिटा दिया जाए या मिट सकती है, तो मुझे लगता है कि इससे जो है कृतज्ञता का कोई काम जो है इस देश में नहीं हो सकता। ऐसे ऐसे लोग जिन्होंने अपना सर्वस्व समर्पित करके मात्र चार हजार रुपये जो सरकार की रेवेन्यू का था, उस चार हजार रुपये को वापस छीन करके और जो देश में आज़ादी की लड़ाई को एक नई ऊंचाई प्रदान की थी, जिन लोगों ने फांसी के फंदों पर झूल करके चार लोगों ने देश के उस आज़ादी की अग्नि में अपनी आहुति देकर के अग्नि को प्रव्य प्रदीप्त किया था, उन सब लोगों के लिए हम सब लोग श्रद्धा सुमन अर्पित करते हुए इस कार्यक्रम को देश भर में लेकर के जाएं। देश में अनेक स्थानों पर इसके लिए इससे जुड़े हुए कार्यक्रम हों, उनका स्मरण करते हुए कार्यक्रम हो, उनके उनसे प्रेरणा ले सकें ऐसे कार्यक्रम हो, निश्चित ही ये अभिनंदन के योग्य। और ये बीड़ा जब सभ्यता फाउंडेशन ने उठाया है, और मुझे जब आदरणीय सत्यपाल सिंह जी ने फ़ोन पर कहा था कि काकोरी के शहीदों के सम्मान में एक कार्यक्रम हो रहा है और तुमको आना है, मैंने कहा मेरे पास में बीच में आधे घंटे का समय, दो कार्यक्रमों के बीच में आगे पीछे करके भी मैं आऊँगा, लेकिन मुझे लगता है कि ये मेरे जीवन के उत्कृष्ट समय में से कुछ एक समय होगा। इस भाव के साथ मैं पुनः सभी का धन्यवाद करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।